हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि Shopsy एप्लीकेशन से बैलेंस अपने Bank Account Me Paisa Kaise Transfer Kare सकते हैं। तो इसके लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और जानिए कि Shopsy एप्लीकेशन से Bank Account Me Paisa Kaise Transfer करेंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको Shopsy एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। नीचे में आपको अकाउंट का ऑप्शन दिख जाएगा, अकाउंट पर क्लिक कर लीजिए। अकाउंट पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइज, तो यहाँ पर देखिए माई अर्निंग का ऑप्शन दिख रहा है। माई अर्निंग्स पर क्लिक करेंगे। चलिए माई अर्निंग्स पर क्लिक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट एलिजिबल में मेरा एक सौ सत्रह रुपया दिखा रहा है और पेंडिंग में सैंतीस रुपया। तो गाइज जो एलिजिबल, एलिजिबल रहेगा वो आपका Bank Account में विड्रा हो जाएगा। तो देखिए गाइज यहाँ पर लिखा हुआ है विड्रा नाउ, विड्रा नाउ पर हम क्लिक करेंगे। अगर Bank Account Link पहले से नहीं रहता है तो आपको सबसे पहले अपना Bank Account Link करना है। तो Bank Account कैसे लिंक करना है मैं वीडियो बना रखा हूं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप देख लीजिएगा कि Shopsy एप्लीकेशन में Bank Account कैसे लिंक करेंगे। तो गाइस देखिए नीचे में confirm and process with one seventy seven, one seventeen है, उसके इस पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है पेमेंट रिक्वेस्ट रिसीव्ड, यानी जो मेरा पेमेंट है वो रिक्वेस्ट मतलब कि ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट फाइल हो गया है। आप देखिए नीचे में लिखा हुआ है your pay out will be reflect in the bank account in one to two business days. अब मेरे Bank Account तक ये बैलेंस पहुंचने में एक से दो दिन का समय लग सकता है। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.